स्वागत आप सभी का आज की इस वीडियो में और आज की इस वीडियो में हम देखने वाले कुमार एन मलिक से अपनी टेरीडोफाइट टॉपिक के क्वेस्टन्स ठीक है इससे पहले भी मैं आपको अल्गी और ब्रायोफाइट के क्वेस्टन्स करा चुका हूं स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो पहला कोशन है वस्कुलर क्रिप्टोग्राम्स जो क्रिप्टोग्राम्स होते हैं क्रिप्टोग्राम्स वो होते हैं जिन में ना तो फूल होता है और ना ही बीज बनता है चीक है और वस् अन्हुल कुल बनते हैं और ना तो इनमें बीज बनता है अगला कुशिण ऐ घर्बफाइट क dud वॉट mio होते हैं इनकी जनरल होते हैं हर भी सिम्म मतलब तोً हमारा नम बी गरेंगे जनरली हर्प्स रेयरली क्लाइमबर्स एंड ट्रीज चलते हैं अगले क्वेशन के और अगले क्वेशन में हमसे पूछा है विच इज रिगारिट एज एज एज़ ऑफ टेरीडोफाइट एज और टेरीडोफाय्ट कहने का मतलब है टेरीडोफाइट का यूग यह हम बात करे सारा हम बोटैनिकल स्नेक to नहीं वह किसको बोलता है तो देखें तो सनेक रहता है मानलो यह आपका इस तरफ चल रहा है यह जे साप है आपका इस डारेक्शन में जा रहा है तो वैसे ही यह जमीन और जमीन के उपर कौन रहते हैं यह हमारे टेरिटोफाइट्स और यह भी इनके उपर ऐसे मतलब जमीन से चिपके हुए ही चलते हैं और इनमें ग्रोथ हमेशा आगे की तरफ होती है ठीक है यह ऐसे हवा में उपर की तरफ मतलब इसमें एरियल जो ग्रोथ होती है वो यहां पर हम pteridophytes को बोलते हैं botanical snakes चलते हैं अगले question की और अगले question में हमसे पूछा है in which of the following plant the deployed stage is dominant deployed stage dominant कहने का मतलब है जो उसकी 2N वाली condition है वो dominant किस में होती है 2N condition की अगर बात करें तो इसको हम बोलते है sporophytic generation तो sporophytic generation जो हमारी dominant होती है वो होती है funds में यह मतलब teratophytes में बाकी जो सब है इन में हमारी haploid stage है जिसको हम बोलते है gamutophyte यह dominant होती है अगला question है teratophyte are characterized by teratophyte को हम किस से पहचान सकते हैं या उनमें कौन सा लक्षण देखा जाता है तो वो है presence of vascular bundles इन में vascular bundles पाई जाते हैं अगला question है teratophyte bryophyte से अलग कैसे हैं तो आपको पता है bryophyte में vascular bundles नहीं पाया जाता है जबकि teratophyte में vascular bundles मौजूद होते हैं तो यह हमारा क्या है इसका correct option मतलब option number D है यह क्या है presence of vascular tissue मतलब जो vascular tissue xylem phloem किस में present होता है teratophyte में और bryophyte में यह देखे नहीं जाते हैं मतलब यह absent होते हैं चलते हैं अगले question क्यों और अगले question में हमसे पूचा है phloem in teratophyte जो teratophyte है उन में जो phloem है इन में से कौन सी चीज नहीं होती है तो companion cells में absent होते है xylem में vessels present होते हैं इन में से किस के xylem में vessels देखने को आपको मिलेंगे तो वो equis item और silaginal दोनों में देखने को मिलते हैं इसलिए हमारा option number d क्या हो गया correct answer होगा अगला question है secondary growth जो है वो किस में देखने को मिलती है तो teratophyte में secondary growth है secondary growth का मतलब होता है पेड़ की चोड़ाई का बढ़ जाना पेड़ क्या हो गया चोड़ा हो गया पेड़ की गर्थ क्या है इंक्रीज होना यह क्या है secondary character जो की teratophyte में देखने को नहीं मिलता है लेकिन एक exception है वो कौन है आइसोईट्स आइसोईट्स में secondary growth देखने को मिलती है तो हमारा correct option होगा B absent accept eats सब में absent होती है आइसोईट्स को छोड़ कर चलते हैं अगले question की और अगले question में हमसे पूछा है members of teratophyte teratophyte हैं उसके member कैसे होते हैं तो वो homosporus और heterosporus दोनों होते है heterosporus का मतलब होता है दो टाइप के sports का बनना चाहे एक बड़ा हो या एक छोटा इस्पोर हो homosporus का मतलब होता है सारे समान एक रूप से दिखने वाले sports के बनने को हम बोलते हैं homosporus चीक है अगले question में हमसे पूछा गया है sports on germination in teratophyte give rise to जो sport germinate करता है तो वो क्या बनाता है वो बनाता है प्रोथेलर्स प्रोथेलर्स का मतलब plant अगला है इन मैसे heterosporus कौन है तो azola, salvenia, silagina, यह तीनों ही क्या है हमारे heterosporus मतलब दो टाइप के inmost sports देखने को मिलते हैं इसलिए option number D correct option होगा चलते हैं अगले question की और तो अगले question में हमसे पूछा है जो हमारे sex organ है teradophytes में वो कैसे होते हैं तो teradophytes के sex organ एक तो multicellular होंगे और उनमें jacket पाई जाता है ठीक है यही same condition हमको bryophytes में भी देखने को मिलती है bryophytes के sex organ भी multicellular होते हैं मतलब बहु कोशिक ही होते हैं और उनमें जैकेट पाई जाती है तो मतलब multicellular and jacket option number c हमारा correct होगा चलते हैं अगले प्रश्ण की और अगला प्रश्ण है हमारा number of neck canal cells in archegonium of teradophyte कहने का मतलब जो teradophyte है इसकी जो archegonium है मतलब female part है उसमे number of neck canal cells अब यह देखो archegonium को structure मैं आपको बताओ तो general general ऐसा structure होता है नीचे वाला हिसा होता है vendar इसके उपर वाला ये जो हिसा वोता है इसको हम बोलते है नक और नक में ही मिलती ungefysz neck सैल्ष पैर मतलब इस neck वाले area में जितनी सैल्स मिलती है किसमें? neck canal cells इसके archegonium में है, ठीक है? तो आप देखेंगे, एक जो neck canal cells है, यह हमको मिलती है, S-E-L-A-G-I-N-E-R-L-A, एक होती है, S-E-L-A-G-I-N-E-L-L-A में, और जब भी हम बात करेंगे, तो यहाँ पर जो हमारे 14 neck canal cells है, यह हमको किसमें देखने को मिलती है, तो हमको देखने को मिलती है Lycopodium में Lycopodium में 14 होती है और Silagenella में 1 होती है Vascular Crypto Games में Spermatojoids बताने हैं कैसे होते हैं तो वो Biflagellated और Multiflagellated दोनों हो सकते हैं Biflagellated Silagenella में होते हैं और जो हमारे Multiflagellated होते हैं वो होते हैं Farns में अगला है Alternation of Generation जो शब्द है यह किसके द्वारा सबसे पहले इस्तिमाल किया गया है Farn और Mosses Mosses मतलब Brayophyte के लिए तो Hopminster द्वारा इस सब्द प्रियोग किया गया है Alternation of Generation का मतलब है एक generation पहले आती है उसी के बाद दूसरी जनरेशन आती है जो इससे अलग होती है दिखने में अगर हम पहले sporophyte की बात करें तो दूसरी जनरेशन क्या होगी Gametophyte अगर हम पहले gametophyte की बात करें तो दूसरी जनरेशन क्या होगी Sporophyte ठीक है एक जनरेशन की बाद दूसरी जनरेशन का आना दिखना इसी को हम बोलते है Alternation of Generation चलते हैं अगले question की और अगले question में हमसे बूचा है The characteristic feature of EU Sporangea type of Sporangeum कहने का मतलब है EU Sporangea type का Sporangeum development कैसा होता है तो जब बहुत सारी groups of cells बनाएं क्या Sporangeum और यह क्या हो यह multi-layered इसमें jacket हो और यह large number के sports बनाएं तो इसको हम बोलते हैं EU Sporangea type का development मतलब all of the above इसका correct answer होगा जिसमें बहुत जाता sports बनेंगे multi-layered jacket मिलेगी और यह बनेगा group of cells से अगला question है हमसे पूचा गया है ब्राइवफाइट इस commonly called as club moss club moss हम किसको बोलते हैं या spike moss हम जो है वो किसको बोलते हैं तो हम बोलते हैं lapidophyta को या lycophyta के members को बोलते हैं चलते हैं अगले प्रशन की और अगले प्रशन में हमसे पूचा है the term steel was first used by मतलब जो शब्द है steel वो सबसे पहले किसने प्रयोग किया है तो यह किया है वेंट टिगमन और डॉलेट के द्वारा प्रयोग किया गया है चलते हैं अगला question अगला question है steel जो है steel में क्या क्या चीज़ा आती है तो देखो जब भी हम steel की बात करेंगे तो steel में क्या आएगा xylem phloem steel में आता है हमारा एक तो xylem आता है और दूसरा आता है phloem इसी के 77 A इसमें आता है pit p-i-t-h pit इसी को हम बोलते है medulla m-e-d-u-l-a medulla बोलते है pit को और pit के बाद जो आता है इसमें आता है pericycle p-e-r-i-c-y-c-l-e pericycle तो ये तीन चीज़ा जनरली आती है xylem phloem pit pericycle ठीक है तो हम अपना option देख लेते हैं option number C correct होगा vascular tissue pit pericycle xylem phloem है इसी को हम बोल देते हैं vascular tissue भी बोलते हैं most primitive type of steel मतलब सबसे प्राचीन या सबसे पहले जो steel देखी गई थी उसको हम क्या बोलते हैं या वो किस में देखने को मिलती है तो वो होती है proto-to-steel अगला question है proto-to-steel का कौन सा हिस्सा नहीं है इन मैसे जो हमारी proto-steel होती है उसका कौन सा हिस्सा नहीं है तो जो पित होती है ये proto-steel का part नहीं होती है चीक है steel का part होती है लेकिन proto-steel का नहीं होती है चीक चलते हैं अगले question के उपर अगले question में हमसे पूछा है proto-steel proto-steel with pit वो proto-steel जिसमें pit है या पित का दूसरा नाम होता है Medulla तो Medulated Proto Steel जिसमें मिलती है उसको हम क्या बोलते हैं तो इसको हम क्या बोलते हैं Siphonil Steel बोलते हैं ठीक है अगला कोशन अगला कोशन है हमारे जो Leaf Gap के साथ जो Steel किसमें पाई जाती है Steel with Leaf Gap वो Steel बताओ जिसमें Leaf Gap देखने को मिलता है तो उस टाइप की Steel को हम क्या बोलते हैं तो इसको हम बोलते हैं Phylosiphonic ठीक है Phylosiphonic Steel अगला कोशन है Heterosporus Pteridophytes Always Produce मतलब Heterosporus हैं तो क्या बनाएंगे दो टाइप के Gametes ठीक है और दो टाइप के Gametes अलाग अलाग Germinate होते हैं तो ठीक है तो उनसे क्या बनेगा Dioses Gametophyte ठीक है मतलब दो अलाग अलाग Gametophyte बनेगे एक में होगा Male और दूसरा होगा Female ठीक है तो चलते हैं अगले Question की अगला प्रस्चन है हमारा In the formation of Sipono Steel from Proto Steel कहने का मतलब है Proto Steel से बनानी है Sipono Steel या Proto Steel से बनी है Sipono Steel इसमें जो हमारी Pit है या Medulla है इसका Origin जो है वो कैसा होता है तो यह Interstellar और Extrasterstellar दोनों हो सकता है अगला Question है Teridophyte का जो यह हमारा Teridophyte है Teridophyte का Megasporophyll है यह Angio Spum के किस Structure से Compare किया जा सकता है तो हमारा Megasporophyll जो है वो हम Carpelle से इसको Compare कर सकते है जो कि क्या होता है Female Part चलते हैं अगले Question की और अगले Question में हम से पूछा है Heterospory is the production of जो हमारी Heterospory है Heterospory का मतलब होता है दो टाइप के Spores का बनना इसमें दो टाइप के Spores कैसे कैसे बन सकते हैं तो Large and Small Spore एक Spore Large हो सकता है एक Spore छोटा हो सकता है तो मतलब है दो टाइप के Spores बन रहे हैं इसी को बोलते हैं Heterospory अगला Question है वो पहला Fossil Terodophyte बताओ जो खोजा है Sir William Dawson तो वो राइनिया है Silophyton है Horneophyton है या Esterozylon है तो हमको पता है वो क्या है वो है Silophyton जो की खोजा है पहला Fossil Terodophyte जो खोजा गया है Sir William Dawson के दोरा अगला Question है इन में से कौन सा Fossil Terodophyte नहीं है Fossil बनते हैं या इसको हिंदी में बोलते हैं जीवाश्म जीवाश्म जो होता है वो बनता है बहुत सालों के निरंतर प्रक्रिया के बाद जिससे हमको Petrol या कोल मिलता है मतलब कोयला और Petrol इनी से निकाला जाता है या इनी से प्राप्त होता है Fossil दो टाइप के होता है एक होता है Plant सा एक होता है Animals का हमसे पूछा गया है Terridophyte का Fossil कौन सा नहीं है तो जो ये गाइनिया है ये हमारे Terridophyte का Fossil नहीं होता है चलते हैं अगले question की और अगले question में हमसे पूछा है एक Rootless है Rootless मतलब जड़ नहीं है Leafless है मतलब पतिया भी नहीं है है वो Terridophyte और मिला कहां से राइन चर्ट बेट से अब इन शायर स्कॉटलेंड से जो की है राइनिया वो किस के द्वारा खोजा गया है तो इसको खोजा है किड्सन एंड लैंग के द्वारा खोजा गया है कब खोजा गया है 1913 1913 1913 मे खोजा गया है अगला प्रशन है टिलोम थियोरी जो है वो किस ने दी है टिलोम थियोरी तो यह दी है जीमर मैन ने कब दी है 1930 में दी है इस थियोरी में था क्या इस थियोरी में यह था कि जो हमारे सिंपल स्पोरोफाइट होते हैं सिंपल स्पोरोफाइट simple sporophyte से हमारे क्या बने है complex sporophyte, समझो यह क्या है, simple sporophyte हमारा कौन सा होता है, या किस में मौझूद होता है, वो होता है, रिसिया में मौझूद होता है, आपने देखा होगा, रिसिया में क्या होता है, sporophyte में सिर्फ capsule मौझूद होता है, इसमें foot sita absent होता है, लेकिन जब आप complex sporophyte में funeria के बारे में पढ़ते हैं तो funeria में जो पाया जाता है sporophyte उसमें foot ceta capsule ये तीनों भाग मौजूद होते हैं तो हम ये कह सबते हैं कि रिशिया में क्या है simplest और इसमें क्या है funeria में complex तो simple sporophyte से complex sporophyte बनने की जो पूरी प्रक्रिया है इसको समझने के लिए जो theory प्रियोग करते हैं उसका नाम है telome theory जो की दी है Zimmerman ने चलते हैं अगले question की और अगले question में हमसे पूछा है elaboration of simpler sporophyte into modern complex sporophyte मतलब simple sporophyte का बनना complex में ये कौन सी theory explain करती है अभी मैंने आपको बताया उसका नाम गया है telome theory ठीक है चलते हैं अगले question की और अगले question में हमसे पूछा गया है highest number of chromosome जो है वो कि stereidophyte में मिलते हैं ये है of your glossome और इसका जो number है वो कितना होता है तो इसमें 1200 के आसपास जो हैं वो देखने को मिलते हैं exact बताऊ तो 1262 इसमें देखने को मिलता है जो इसका highest chromosome number है और ये क्या है deploy it 2N is equal to 1262 2N is equal to 1262 अगला question है जो little club mouse है ये हम किसको बोलते हैं little club mouse ये हम बोलते हैं सिलाज निल्ला को horse tail हम बोलते हैं EQ system को चीक है अगला question है अगला question है हमसे पूचा है जो fern addiantum है fern है addiantum इसका common name क्या है तो addiantum को हम बोलते है mayden hair fun addiantum को हम mayden hair fun इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसमें जो इसका petiol होता है वो kale color का होता है बहुत चमकदार होता है और कैसा होता है एकदम smooth होता है ठीक है तो इसलिए हम इसको बोलते हैं Madden hair fun और यह विशेशता होती है इसमें इसके पैटियोल के द्वारा अगला कोशन है walking fun मतलब चलने वाला fun जो है वो हम किसको बोलते हैं वो बोलते हैं हम किसको Eddie and Tom codon को ठीक है Eddie and Tom codon को हम बोलते हैं अपना walking fun ठीक है walking fun बोलते हैं Eddie and Tom codon अगला कोशन अगला कोशन है इन में से हमारा rootless fun कौन सा है rootless मतलब जिसमें जड़ नहीं पाई जाती है तो वो हमारा होता है Salvenia होता है हमारा rootless fun चलते हैं अगले question के और अगले question में हम से पूछा है कश्मीर के डल जहिल में जो कश्मीर है कश्मीर का डल जहिल है उसमें पाई जाने वाली जो टेरिडोफाइट है या जिसकी वहाँ पर luxuriant growth होती है मतलब बहुत अच्छे से देखने को मिलता है डल जहिल में जम्मू कश्मीर के कश्मीर के स्रीनगर में डल जहिल है उसमें किसकी growth सबसे अच्छी होती है मार्शीलिया की सालविनिया की एडियन्टम की अजोला की तो वो है हमारा सालविनिया सालविनिया की एक species है सालविनिया नेटन्स इसकी जो growth है वो बहुत अच्छी पाई जाती है अगला question है which is a zerophytic fun zerophytic fun हमसे पूछा है यह हमारी कौन सी है तो यह हमारी वोट्सिया इलाउंगेटा चलते हैं अपने अगले प्रश्णी की और अगला प्रश्ण है जो सबसे छोटा fun है मतलब smallest जो हमारा fun है वो हमारा कौन सा होता है वो है अनो ग्रेमा जो कितना होता है वो चार से पांच सेंटेमेटर होता है अगला कुशन है tallest teridophyte या tallest fun जो tallest fun है वो कौन सा है वो है साइथिया जो हो सकता है 20 फूट तक ठीक है जिसकी लंबाई 20 फूट तक हो सकती है अगला कुशन है हेटोस्पोरी मतलब दो टाइप के सीड बनना और सीड हैबिट मतलब सीड हैबिट मतलब होता है सीड बनने की शुरुवाती प्रक्रिया जो सबसे अच्छी किस में देखी जा सकती है तो वो है हमारा सिलाजिनला अगला कुशन है resurrection plant जो है वो हम किसको बोलते हैं सिलाजिनला lepido phyla को चलते हैं अंगले question की और अगले question में हम पूछा है सिलाजिनला है सिलाजिनला में क्या होता है तो सिलाजिनला में डोनो टाइप की लीव आई जाती है ।ाइआमॉर्फिक भी ।ाइव्योमोर्फिक भी Trapically तो हम इसको बोलते हैं Legural ठीक है और जो इसकी growth होती है वो होती है Adaxial side पर A, D, A, X, O, A, L Adaxial side पर इसकी growth होती है ठीक है चलते हैं अगले question के उपर अगले question में हमसे पूठाए Leafs in Silasinallah Silasinallah की जो पत्तियां है वो कैसी होते हैं तो देखिए option, silaginilla की जो हमारी पतियां होती है, वो होती है, sasile, sasile होती है, ovet होती है, lanculate होती है, acute apex पाया जाता है, और central में मिलती है unbranch midrib, जो midrib होती है, वो branch नहीं होती है, तो option number B हो गया हमारा correct, अगला question है, एक जो mature ligule है, जिसमें prominent basal portion होता है, उसको हम क्या बोलते है, तो इसको बोलते है, glossopodium, ठीक है, option number C हमारा correct होगा, अगला question है, एक leafless, colorless, positive geotrophic organ है, जो बनता है, point of bifurcation of system, जहाँ पर stem bifurcate करती है, मतलब divide होती है, वहाँ पर बनता है, जिसमें पतिया भी नहीं है, कोई color भी नहीं है, तो इस structure को हम क्या बोलते है, इस structure को हम ब correct answer होगा, चलते हैं, अगले question की और, अगले question में हम से पूछा है, silaginilla plant is, जो हमारा silaginilla है, इसका जो plant है, वो कैसा होता है, hetero spores, दो type case 4 बनते हैं, silaginilla का जो rhizophore है, वो क्या है, यह होता है, organ issue generous, जेक है, option number C हमारा correct होगा, rhizophore जो होते हैं, किसमें मौजूद नहीं हो होते हैं, या इन में पाए नहीं जाते हैं, या इनके बारे में कोई जानकारी नहीं है, इन में, तो चलते हैं अपने अगले question की, अगले question में जो हम से पूछा गया है, वो पूछा गया है, root like character, root like character of rhizophore is not, जो जड़के जैसा character रखता है rhizophore, वो इन में से क्या नहीं है तो वो exogenous origin उसका नहीं पाया जाता है, exogenous origin जो उसके लिए बात है, ये गलत है, ठीक है, चलते हैं अगले question की अपर, ठीक है, अगला question है, trabeculated जो हमारी endodermis होती है, trabeculated endodermis होती है, ये किसका characteristic है, ये है silaginilla का characteristic, अगला question है, silaginilla में जो stem है, stem में पाई जाने वाली जो steel है, वो कैसी होती है, तो ये होती है, हमारी एक तो होती है, die arc और exarch पाई जाती है, अगला question है, राई जो फोर्जो पाया जाता है, silaginilla में, उसमें steel कैसी मिलती है, तो उसमें steel कैसी मिलती है, उसमें हमें देखने को मिलती है, जो हमारी वो होती है, क्या, steel वो होती है, एक आपके questions आने की संभावना है आता है आप इन questions को अच्छे से पढ़ लें समझ लें याद गर लें ठीक हो सकता है इन तीनों में से कोई question अब आपको आपके आने वाले exam में देखने को मिल सकता है ठीक है तो आज की वीडियो में इतना ही बाकी मिलते हैं आपसे अगले वीडिय कोई में